गुड मॉर्निंग बच्चो बच्चो आज हम इंग्लिश पढ़ेंगे और बच्चो आज हम इंग्लिश में read and complete the story पढ़ेंगे ठीक है बच्चो यह आपके इंग्लिश के book के page number 17 पर है ठीक है बच्चो यहाँ पे देखो हमें एक story दे रखी है ठीक है इनके यह words लिखने हैं हमें इंफरिंदा blanks में ठीक है तो हम करता है ठीक है the sun is shining ठीक है तो यहाँ पे आएगा sun sun is shining ठीक है सूरत चमक रहा है a boy यहाँ पे क्या आएगा बच्चो यहाँ पे आएगा boy ठीक है a boy is sitting outside hut hut में सोती है बच्चो जोपड़ी boy कहाँ बैटा है जोपड़ी के बाहर यानि hut के बाहर sit on the mat किस पे बैठा है mat के ऊपर बैठा है ठीक है जो boy है वो mat के ऊपर बैठा है and have some mango ठीक है boy के पास क्या है बच्चो boy के पास है कुछ mango ठीक है and pour water ठीक है इंदा जग, जग में वाटर को कर रहा है ठीक है, अब यहाँ देखो, यह क्या है बच्चों, यह देखो, यह सिम्बल है, समझ जाओ, यह होता है होट, ठीक है, He drink hot milk from the cup वो गरम दूद को कप में कर रहा है ठीक है बच्चो तो यहाँ पर क्या आएगा? कप ठीक है A boy has a dog Boy के पास क्या है बच्चो? Dog ठीक है He gives some milk to his pet in a mug ठीक है? क्या कर रहा है? वो दूद पिला रहा है dog को और किसके अंदर? मक के अंदर ठीक है? He throw all waste in a dustbin जो भी waste material है बच्चो किसमें डाल रहा है? Dustbin में ठीक है? तो यहाँ पर लिखेंगे हम Dust Bin ठीक है? इसका answer है dustbin तो बच्चो जैसे मैंने करा है सुन्दो सुन्दर वैसे ही आपको लिखना है वो अच्छे से करना है यह ठीक है बच्चो? जैहिन बच्चो